सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक मांगा कवर करने वाले हैं जिसके अंदर हम सभी को मालूम चलता है कि अगर UNIVERSE 7 यानी कि Goku हार जाता TOURNAMENT OF POWER तो फिर क्या क्या हो सकता था। बाय the way इसके ऑलरेडी मैं कुछ पार्ट अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, बट काफ़ी सारे लोगों को उस पार्ट्स में कुछ कन्फ्यूजन आ रहे थे, तो मैंने सोचा कि एक डेडिकेटेड वीडियो इसमें ही बना दी जाए, तो वो सारे पार्ट आज मैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। सो टिल then video को लास्ट तक जरूर से देख लेना। साथ ही में यहाँ पर आप सभी को मेरा इंस्टाग्राम दिख रहा है, आप सभी यहाँ पर मेरे को जाके फॉलो कर सकते हो। अपना सपोर्ट दिखाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और मेरी हर एक वीडियो में कमेंट कर सकते हो। तो चलो दोस्तों बिना किसी देरी के अपने इस मांगा को स्टार्ट करते हैं। सो स्टोरी स्टार्ट होती है, हम देखते हैं Goku एंड जिरेन की फाइट चल रही होती है और यहाँ पर यूनिवर्स 11 और यूनिवर्स 7 के सारे कंटेस्टेंट Goku एंड जिरेन को अपने अपने यूनिवर्सेस से चीयर कर रहे होते हैं। लेकिन इस मांगा के अंदर हम सभी को हमारे Goku की अल्ट्रा इंस्टिंक्ट फॉर्म ही देखने को मिलती है। Goku इस मांगा के अंदर अपनी master ultra instinct form achieve नहीं कर पाता, जिस रीजन की वजह से ही वो इस मांगा के अंदर हार जाता है। उसके बाद हम सभी देखते हैं कि Goku एंड जिरेन की फाइनली फाइट होने स्टार्ट होती है और एक काफ़ी बड़ा धमाका होता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि चारों तरफ धुआं ही धुआं फैल जाता है। उसके बाद हम सभी देखते हैं कि जिरेन एकदम सही खड़ा होता है और सभी लोगों को अब पता चल जाता है कि Goku शायद अब हार जाएगा। और हम देखते हैं कि बेलमोड काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और इसी को देख के दोनों जीनोस भी काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं। एंड बीरस और वीस को भी अब पता चल चुका था कि शायद अब जिरेन को हराना मुश्किल है और अब जिरेन Goku को हरा देगा। उसके बाद जिरेन वहीं पर खड़ा होता है और Goku नीचे अपने घुटनों के बल बैठा हुआ होता है। तभी हम सभी को मालूम चल जाता है कि जिरेन में अभी भी काफी ज्यादा पावर बची हुई है। एंड उसके बाद हम सभी को दिखाया जाता है UNIVERSE 7 के कुछ मेंबर्स को, एंड वेजिटा एंड पिकोलो समझ जाते हैं कि अब शायद से UNIVERSE 7 का एंड होगा। बट यहीं पर हम देखते हैं गोहान को। गोहान को ये एक्सेप्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था कि उसके फादर यानी कि Goku हार चुका है और गोहान ये एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था। और इसी बीच गोहान एक बहुत ही बड़ी गलती कर देता है, वो सीधा कूद जाता है TOURNAMENT OF POWER की रिंग में, जो कि नियमों के सख्त खिलाफ था। और इसीलिए ग्रैंड प्रीस्ट एंड विस गोहान को सजा देते हुए उसके ऊपर कुछ ऐसा कर देते हैं कि वो बेजान हो जाता है और सीधा जाकर गिरता है TOURNAMENT OF POWER की रिंग में। और ये देख के पिकोलो काफी ज्यादा हैरान रह जाता है और वो गोहान के पास जाने की कोशिश करता है, बट ऐसा करने से वीस उसे रोक देता है। एंड वीस कहता है कि ये TOURNAMENT OF POWER के सख्त खिलाफ है, इसके खिलाफ कोई भी नहीं जा सकता। और हम देखते हैं गोहान को जिसकी बॉडी एकदम बेजान पड़ी होती है TOURNAMENT OF POWER के रिंग में। एंड Goku उठता है और वो जाने लगता है गोहान की तरफ, बट गोहान और Goku के बीच में जिरेन खड़ा होता है और जिरेन को अनदेखा करके गोहान के पास चले जाता है Goku. और Goku फाइनली अपने हाथों में उठा लेता है गोहान की उस बेजान बॉडी को। और यहाँ पर हम सभी देखते हैं कि फाइनली ग्रैंड प्रीस्ट एंड जिनो ने यह फैसला ले लिया है कि UNIVERSE 7 को इरेज कर दिया जाएगा। बट देखने वाली बात यह भी है कि अभी तक Goku एंड जिरेन की फाइट चल रही थी, तो हम कह सकते हैं कि गोहान की गलती की वजह से ही जिन्होंने और यहाँ पर ग्रैंड प्रीस्ट ने यह निर्णय लिया है।
उसके बाद हम सभी देखते हैं कि सबसे पहले इरेज होने वाला शख्स गोहानी होता है और धीरे धीरे करके वो वेपराइज होने लगता है। और उसके बाद हम सभी देखते हैं गोटेन एंड ट्रंक्स को। एंड ट्रंक्स कुछ बात को नोटिस करता है कि गोटेन धीरे धीरे करके इरेज हो रहा है और ऐसे ही वो दोनों भी इरेज हो जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं चीची को। चीची भी अचानक से पूरी की पूरी इरेज हो जाती है। एंड फिर हम सभी देखते हैं विडेल, पेन एंड बू और मिस्टर सेटन को। ये सभी भी धीरे धीरे करके इरेज होने लगते हैं, बट किसी को भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। उसके बाद फाइनली हम देखते हैं बुल्मा को, और बुल्मा भी धीरे धीरे इरेज होने लगती है और बुल्मा ही वो एक शख्स होती है जिसको पता चल जाता है कि universe 7 tournament of power के अंदर हार जाते हैं। और हम सभी देखते हैं कि इस यूनिवर्स के अंदर एंड्रॉइड 70 पहले ही बाहर हो जाता है Tournament Of Power के अंदर से। और उसी के बाद हम सभी देखते हैं जिनो एंड ग्रैंड प्रीस्ट को, एंड फिर हम देखते हैं Goku को। Goku गोहान के इरेज होने पे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। एंड हम देखते हैं जिनोस को। जिनोस जो कि Goku के साथ काफ़ी फ्रेंडली होते हैं, बट Goku को दुख में देखते हुए वो भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। बट फाइनली हम सभी देखते हैं कि अब Goku को रियलाइज हो चुका है कि उसी की गलती की वजह से आज उसका पूरा का पूरा यूनिवर्स इरेज होने वाला है। एंड यहाँ पर हम देखते हैं लॉर्ड बीरस को, जो कि एक्सेप्ट कर लेते कि फाइनली Goku की वजह से ही आज वो भी इरेज होने वाला है। एंड उसके बाद Goku पीछे मुड़कर देखता है यूनिवर्स 11 की पूरी टीम को, जो कि जिरिन की वजह से काफ़ी ज़्यादा खुश हो रही होती है। और जिरिन हमेशा के जैसे ही Goku को कुछ भी अपने सामने नहीं समझ रहा होता है। एंड फाइनली हम सभी देखते हैं Goku को, एंड Goku एक्सेप्ट कर लेता है कि अब उसका अंत आ चुका है। और Goku पीछे मुड़कर दोनों जिनो को बाय बोलता है, जो देख के जिनो भी काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं क्योंकि अभी तक ऐसा किसी ने भी नहीं करा होता है। उसके बाद Goku को एक आवाज आती है एंड वो आवाज रहती है फ्रीजा की, क्योंकि Goku ने फ्रीजा से वादा किया था कि Tournament Of Power जीतने के बाद वो फ्रीजा को वापस से रिवाइव कर देंगे। एंड तभी वेजिटा फ्रीजा की नाक में बहुत जोर से पंच मारता है ताकि फ्रीजा चुप हो जाए। उसके बाद हम सभी देखते हैं यूनिवर्स 7 के सारे के सारे वॉरियर्स को, और यहाँ पर हमको पता चलता है कि एंड्रॉइड 17 और फ्रीजा पहले ही बाहर हो चुके हैं और वो सारे एक्सेप्ट कर लेते कि फाइनली उनका लास्ट टाइम आ चुका है। और लास्ट टाइम के अंदर वेजिटा अपनी फैमिली को याद कर रहा होता है एंड वेजिटा यही सब सोच के एक स्माइल देता है। उसके बाद हम देखते हैं क्रिलिन और मास्टर रोशी को, एंड यहाँ पर एंड्रॉइड 18 पहले ही पूरी की पूरी इरेज हो चुकी है और ये दोनों भी काफी खुश दिख रहे होते हैं। उसके बाद हम सभी देखते हैं लॉर्ड बीरस को, जो कि फाइनली एक्सेप्ट कर लेते हैं कि आखिरकार उसका इरेज होने का टाइम आ चुका है। एंड Goku भी फाइनली अपने हर बार की तरह एक स्माइल देता है और फाइनली हम सभी देखते हैं कि Goku भी इरेज होना चालू हो जाता है। एंड अब इसी के बाद यहाँ पर मांगा का मेन चैप्टर चालू होता है। हम सभी देखते हैं कि Goku की सोल एक अनजान वर्ल्ड के अंदर होती है और यहाँ पर मैं Goku की सोल क्यों कह रहा हूँ वो आप सभी को मैं बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर हम सभी देखते हैं कोई भी नहीं रहता है Goku के अलावा। एंड Goku को अचानक से कुछ फील होता है, वो देखता है कि उसके पीछे कोई एक अनजान शख्स खड़ा होता है और वो होता है और कोई नहीं वीस। एंड वीस को देख के Goku एक टाइम के लिए काफी ज्यादा हैरान हो जाता है।
और वीस Goku को समझाता है कि अब तुम्हें Goku मालूम चल गया होगा कि आखिरकार गॉडली पावर्स के साथ खेलने और गॉड्स के साथ जरूरत से ज्यादा दोस्ती रखने से क्या नुकसान हो सकता है। एंड वीस Goku को याद दिलाता है, अगर Goku तुम चाहो तो मैं तुम्हें एक और मौका दे सकता हूँ। याद है तुम्हें कैसे मैंने फ्रीजा जब तुम्हारे अर्थ को डिस्ट्रॉय करने वाला था तब मैंने कुछ सेकंड पीछे रिवाइंड करके तुमको बचा लिया था, बट मैंने तुमसे झूठ कहा था, मैंने कोई भी टाइम रिवाइंड नहीं किया था, मैं तुम्हें किसी और मल्टीवर्स के अंदर ले गया था, तो वैसे ही मैं वापस से कर सकता हूँ, तुम्हें एक और चांस मिल सकता है अगर तुम चाहो तो। एंड Goku इसके लिए रेडी हो जाता है क्योंकि Goku को भी पता है कि ये मौका उसके लिए काफी बड़ा है। एंड Goku कहता है कि हाँ वीस मैं तैयार हूँ और इस बार मैं उस दैवीय शक्ति को मास्टर जरूर करूंगा। एंड हम सभी देखते हैं कि वीस वही जादू करता है और Goku को किसी और मल्टीवर्स के अंदर भेज देता है। और अगर आप सभी सोच रहे हो कि अगर वीस ने इस Goku को किसी और मल्टीवर्स के अंदर भेजा तो वहां पर भी तो एक और Goku होना चाहिए, लेकिन आप सभी को मैं एक और बात बता देता हूं कि Goku की सिर्फ सोल को वीस ने बचाया था, ना कि Goku की पूरी बॉडी को, क्योंकि जिरेन के साथ फाइट करते हुए Goku के काफी ज्यादा घाव हो गए थे और उसके कपड़े भी बुरी तरीके से फट चुके थे। लेकिन इसके अंदर हम देखते हैं कि Goku एकदम सही सलामत होता है और उसके कपड़े भी एकदम सही होते हैं, यानी कि Goku की सोल होती है जो कि एक अदर यूनिवर्स के अंदर वीस भेज देता है। और मेरे को पता है कि आप सभी के मन में काफी सारे क्वेश्चन चल रहे हैं कि आखिरकार वीस ने ऐसा क्यों किया, तो वो सभी मैं आपको वीडियो के एंडिंग में जवाब दे दूंगा। फिलहाल हम अपने इस मांगा को ही कंटिन्यू करते हैं। तो फिर हम सभी देखते हैं कि Goku जैसे ही दूसरे यूनिवर्स के अंदर जाता है वहां पर क्रिन और सभी लोग Goku को बहुत ज्यादा चीयर कर रहे होते हैं। और यहीं पर हम सभी देखते हैं कि लॉर्ड बीरस एंड वीस भी Goku को चीयर कर रहे होते हैं। बट एक बात हम सभी नोटिस करते हैं कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सात फाइटर्स ही है UNIVERSE 7 के, यानी कि अभी भी 17 और फ्रीजा अभी भी TOURNAMENT OF POWER की रिंग के अंदर है। और फाइनली यहाँ पर हम देखते हैं कि Goku और जिरेन की फाइट वापस से चालू हो जाती है, लेकिन इस बार Goku अपनी आंखें बंद कर कर खोलता है तो वो फाइनली इस दैवीय शक्ति यानी कि अल्ट्रा इंस्टिंक्ट को मास्टर्ड कर लेता है। एंड जिरेन अटैक करता है Goku के ऊपर, बट Goku जिरेन के इस अटैक से काफी आसानी से बच जाता है। एंड जिरेन अपने हाथों को देखता है क्योंकि Goku पूरे पूरे रेडार में होता है जिरेन के इस अटैक के। एंड जिरेन को भी पता चल जाता है कि Goku इस टाइम पे मास्टर अल्ट्रा इंस्टिंक्ट अचीव कर चुका है। और हम सभी देखते हैं Goku को जो कि काफी ज्यादा सीरियस दिख रहा होता है। और यहाँ पर Goku अपनी टी शर्ट भी फाड़ देता है क्योंकि Goku को पता है कि अगर वो इस बार TOURNAMENT OF POWER हारा तो क्या क्या उसके साथ और उसके पूरे यूनिवर्स के साथ हो सकता है। और Goku अब एक परसेंट भी चांस नहीं लेना चाहता इस TOURNAMENT OF POWER को हारने का। एंड Goku फाइनली बहुत ज्यादा सीरियस हो जाता है। एंड यहाँ पर बीरस एंड वीस भी ये देख के काफी ज्यादा चौंक जाते हैं और शायद से वीस को पता चल चुका है कि आखिरकार Goku के साथ क्या हुआ होगा। और ये सब देख के जिरेन काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है और जिरेन अपनी सारी पावर अनलॉक कर देता है। उसके बाद हम सभी देखते हैं Goku को जो कि एक परसेंट भी रिस्क नहीं लेना चाहता TOURNAMENT OF POWER हारने के लिए। एंड Goku फ्रीजा को कहता है कि फ्रीजा हम दोनों को मिलकर जिरेन को TOURNAMENT OF POWER से आउट करना होगा। हालांकि यहाँ पर Goku master ultra instinct form के अंदर है, बट फिर भी यहाँ पर अपना Goku एक भी चांस नहीं लेना चाहता जिरिन को हराने के लिए। तभी फ्रीजा की मदद लेता है गोकू अपनी मास्टर अल्ट्रा इंस्टिंक्ट फॉर्म के साथ ही, और फिर वही सब होता है जो कि हमने रियल TOURNAMENT OF POWER के अंदर देखा था। और एट दी एंड हम देखते हैं कि एंड्रॉइड 17 जीत जाता है TOURNAMENT OF POWER एंड वही विश मांगता है जो कि सारे यूनिवर्सेस को वापस से लेकर आ जाए। और दोस्तों यही थी ये पूरी मांगा, आप सभी को कैसी लगी कमेंट में मेरे को जरूर से बताना। साथ ही में आपके अगर कुछ भी डाउट्स है तो वो कमेंट में बता देना, मैं दूर कर दूंगा। बाय द वे उसके अलावा आप सभी को मैं बता दूं, और अगर आप सोच रहे हो कि वीस ने ऐसा क्यों किया, जिरिन TOURNAMENT OF POWER जीत गया था फिर भी, तो हम सभी को पता है कि ग्रैंड प्रीस्ट ने कहा था कि अगर कोई भी अपनी सेल्फिश विश मांगता तो सारे मल्टीवर्स को ही पूरा का पूरा इरेज कर दिया जाता। तभी वीस ने ऐसा किया क्योंकि वीस को ही पता था कि जिरिन अपनी कोई ना कोई सेल्फिश विश ही मांगने वाला है। साथ ही में वीस के ऐसा करने के बाद सभी यूनिवर्सेस वापस आ जाएंगे, ये भी वीस को पता था, इसीलिए वीस ने गोकू की सोल को कुछ टाइम के लिए अलग कर दिया था। और अगर हम सभी को भी मालूम है कि जिरिन जीत जाता तो वो सेल्फिश विश मांगता, जिसकी वजह से उसका भी यूनिवर्स सारा का सारा इरेज हो जाता। एंड उम्मीद है कि आप सभी के सारे डाउट्स दूर हो गए होंगे। उसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट में पूछ लेना। उसके अलावा आप सभी को ये मांगा कैसी लगी मेरे को कमेंट में जरूर से बताना। साथ ही में जा जाते एक और बात, वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो सच्चे ड्रैगन बॉल फैंस हो तो। और ड्रैगन बॉल से रिलेटेड मैं ऐसी काफी कमाल कमाल की मांगास अपने चैनल पे यूं ही अपलोड करता रहता हूं। तो दोस्तों अपना सपोर्ट दिखाने के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो कर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।